मेरे हाथ में ये एक पेंसिल है। इस पेंसिल को हम क्यों देख पा रहे हैं? क्योंकि इस कमरे में प्रकाश है और प्रकाश की किरण जब इस पेंसिल पर टकराते हुए मेरी आंखों पर आ रही है, तब हम इस पेंसिल को देख पा रहे हैं। यहाँ पर हमारे पास एक कांच का बीकर भी है जिसमें पानी भरा हुआ है। ये पानी एक पारदर्शी माध्यम है, यानी कि ये प्रकाश की किरणों को अपने अंदर से पार होने देगा। तो यदि मैं इस पेंसिल को इस पानी वाले बीकर में डुबाऊं तो पेंसिल हमें नजर आएगा। चलो डुबा कर देखते हैं। इस पेंसिल को इस पानी वाले बीकर में डुबाने पर ये पेंसिल तो हमको नजर आ रही है, लेकिन क्या मेरी तरह आपको भी ये पेंसिल मुड़ी हुई नजर आ रही है? क्या जब मैंने इसे पानी में डाला तो ये पेंसिल टूट गई या मुड़ गई? ये पेंसिल ना तो टूटी है ना तो मुड़ी हुई है, लेकिन जब हम इसको पानी में डुबोते हैं तो ये हमको मुड़ी हुई नजर आती है। ये पेंसिल हमको इसलिए नजर आ रही थी क्योंकि प्रकाश की किरणें इससे टकराकर हमारी आंखों पर पड़ रही थी। अब ये पेंसिल तो मुड़ी हुई नहीं है, इसका मतलब ये है कि इस पारदर्शी माध्यम से जब इस पेंसिल की किरणें टकराकर वापस आ रही होंगी तब वो मुड़ गई होंगी। इसको कंफर्म करने के लिए हम एक लेज़र लाइट लेते हैं, क्योंकि ये लेज़र लाइट सीधे गमन कर सकती है जिसको हम आसानी से देख सकते हैं। और दूसरा, इसी पानी की तरह एक और पारदर्शी माध्यम लेते हैं, यानी ये कांच का गुटका। अब हम इस लेज़र किरण को इस कांच के गुटके से पार करवा कर देखते हैं। चूँकि ये पारदर्शी माध्यम है तो लेज़र इससे ज़रूर पार होगी, लेकिन इसका रास्ता कैसा होगा? क्या जो घटना इस पानी से भरे हुए बीकर में हुई वही घटना क्या इस ग्लास स्लैब के साथ होगी? तो चलो इसको समझने के लिए सबसे पहले हम इस कमरे में अंधेरा कर देते हैं और उसके बाद इस लेज़र लाइट को इस कांच के गुटके से पार करवा कर देखते हैं। वैसे तो प्रकाश को संचरण करने के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं पड़ती, लेकिन जल, वायु, कांच इन पदार्थों में प्रकाश संचरित हो जाता है।
और जिन पदार्थों में प्रकाश संचरित हो जाता है उसे हम माध्यम कहते हैं। यदि किसी माध्यम के सभी बिंदुओं पर प्रकाश का प्रकाशीय गुण समान रहता है, नहीं बदलता, तो उस माध्यम को हम समांगी माध्यम कहते हैं। और जब प्रकाश एक समांगी माध्यम में गमन करती है तो वो सदैव ही सरल रेखा में गमन करती है। इसी प्रकार ये दूसरे समांगी माध्यम में गमन करेगी तो भी सरल रेखा में गमन करेगी, पर जब एक समांगी माध्यम से दूसरे समांगी माध्यम में प्रवेश करेगी तो वो अपने मार्ग से विचलित हो जाएगी। और इसी अपने मार्ग से विचलित होने की परिघटना को ही हम प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। जैसे कि इस स्थिति में प्रकाश वायु से, जो कि एक समांगी माध्यम है, कांच में प्रवेश कर रही है, जो कि दूसरा समांगी माध्यम है। यहाँ हम देख सकते हैं कि प्रकाश वायु से सीधे-सीधे आगे निकल जानी चाहिए थी, लेकिन कांच सामने होने के कारण, कांच में प्रवेश करने के कारण ये उस मार्ग से ना जाकर ये अपने मार्ग से विचलित हो गई है और इसका मार्ग पहले वाले मार्ग के समांतर हो चुका है। प्रकाश की इसी घटना को, जिसमें कि प्रकाश एक माध्यम में चलते हुए दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है और अपने मार्ग से विचलित हो जाती है, इसे हम प्रकाश के अपवर्तन के नाम से जानते हैं। और यही कारण है कि जब प्रकाश इस पेंसिल से बाहर निकली इस पानी के माध्यम से, तो ये अपने मार्ग से विचलित हो गई, यानी कि मुड़ गई, जिसके कारण ये पेंसिल हमको मुड़ी हुई नजर आ रही थी। जब हमने लेज़र लाइट को ग्लास स्लैब से पार करवाया तो कुछ इस प्रकार का चित्र हमको प्राप्त हो रहा है, जहां पर ए बी सी डी एक ग्लास स्लैब है और ये जो, अ, लाइट रे दिख रही है ये वही लेज़र लाइट है जिसको हमने इस ग्लास स्लैब से पार किया था। अब इस चित्र में हम देखेंगे जो पी क्यू है वो ऐसी किरण है जो एक माध्यम से चलती हुई आ रही है और इस ग्लास स्लैब पर पड़ रही है। ग्लास स्लैब एक दूसरा माध्यम हो जा रहा है। जो पी क्यू लाइट रे है ये वायु से आ रही है जो कि अभी कांच से गुजरने वाली है। तो इस वायु और कांच के बीच में ये जो पृष्ठ है ए बी, वो एक अंतरा पृष्ठ है, यानी कि इंटरफेस, जिसे हम अपवर्तक पृष्ठ के नाम से भी जानते हैं, और यहीं पर होगा प्रकाश का अपवर्तन। वैसे ये दूसरा पृष्ठ देखें हम सी डी, यहाँ पर भी प्रकाश इस कांच से, आ, आते हुए इस वायु में वापस निकलने वाली है। तो ये पृष्ठ सी डी भी कहलाएगा अंतरा पृष्ठ, यानी कि अपवर्तक पृष्ठ, और यहाँ पर भी होगा प्रकाश का अपवर्तन।
इस PQ प्रकाश किरण को हम कहते हैं आपतित किरण, जो कि एक माध्यम से चलती हुई आ रही है और अंतरा पृष्ठ से टकराने वाली हो। ये जो पॉइंट Q है, जहां पर ये आपतित किरण इस अंतरा पृष्ठ पर जाकर मिल रही है, इस पॉइंट Q को हम कहते हैं पॉइंट ऑफ इंसिडेंस, यानी कि आपतन बिंदु। और इसी पॉइंट Q पर, इस अंतरा पृष्ठ पर यदि हम एक लंब खींचें, मतलब 90 डिग्री की एक रेखा खींचें, तो यही लंबवत रेखा कहलाती है अभिलंब। तो अभिलंब होगा एम एन। और जो अभिलंब और आपतित किरण के बीच का कोण है, इसे हम दर्शाते हैं आई से, और इसे हम कहते हैं आपतन कोण। अब जब प्रकाश की किरण इस अंतरा पृष्ठ से टकराएगी, चूंकि कांच एक पारदर्शी माध्यम है, ये कांच के अंदर प्रवेश कर जाएगी। हम यहाँ पर देख रहे हैं जो पी क्यू किरण आगे की ओर सीधी चली जाने वाली थी, वो इस कांच के अंदर प्रवेश करते ही थोड़ा सा झुक गई है, मतलब इसके मार्ग में परिवर्तन हो गया है, और यही विचलन ही कहलाता है प्रकाश का अपवर्तन। अब ये जो किरण है क्यू आर, जो कि कांच के अंदर है, कुछ मुड़ी हुई है, जो कि आगे की ओर कांच में बढ़ रही है, इस किरण को हम कहते हैं अपवर्तित किरण, क्योंकि यहाँ पर प्रकाश का अपवर्तन हो चुका है।
अपवर्तित किरण और अभिलंब के बीच के कोण को अपवर्तन कोण यानी कि एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन कहते हैं, जिसे हम आर से दर्शाते हैं।
यहाँ पर ये फिर एक सीडी अंतरापृष्ठ पर मिल रही है। इस सीधी अंतरापृष्ठ पर हम देखें तो इस आर बिंदु पर यदि हम एक लंब रेखा खींचें तो ये भी इस पृष्ठ के लिए अभिलंब का कार्य करती है, यानी कि एम डैश एन डैश भी अभिलंब है।
ये अभिलंब एम डैश एन डैश और किरण क्यू आर के बीच का जो कोण है वो अंतरापृष्ठ सी डी के लिए अपतन कोण कहलाएगा, किंतु इसे हम आर से दर्शाते हैं। वो इसलिए क्योंकि अंतरापृष्ठ ए बी और सी डी एक दूसरे के समांतर है, तो अभिलंब एम एन और एम डैश एन डैश भी एक दूसरे के समांतर होंगे, इसलिए ये दोनों कोण जो यहाँ पर बन रहे हैं ये दोनों कोण भी बराबर होंगे और इसीलिए ही हम इसे आर से दर्शाएंगे।
अब इस बिंदु आर को देखें तो जो अपवर्तित किरण आ रही थी क्यू आर, ये इस बिंदु पर अपतित किरण का कार्य कर रही है और यहाँ पर फिर से आर बिंदु पर प्रकाश का अपवर्तन हो रहा है और ये किरण आर एस के रूप में इस कांच से बाहर निकल रही है, यानी कि माध्यम वायु में ये बाहर की ओर गमन कर रही है।
ये भी अपवर्तित किरण ही है, आर एस, जो कि माध्यम में बाहर निकल रही है। क्योंकि कांच हमने एक बाउंडेड मीडियम लिया था और प्रकाश की किरण इस कांच के अंदर प्रवेश करी और इससे बाहर निकल रही है, इसलिए इस किरण का हम नाम देते हैं निर्गत किरण। वास्तव में निर्गत किरण भी अपवर्तित किरण ही है, लेकिन यहाँ पर ये बाहर की ओर निकल रही है, इसलिए इसका नाम हमने निर्गत किरण दिया है। इसलिए जो अभिलंब और निर्गत किरण के बीच का कोण है, इसे हम ई से दर्शाते हैं, जिसे हम एंगल ऑफ इमरजेंस कहते हैं, यानी कि निर्गत कोण कहते हैं। इस प्रकार इस चित्र में हमने प्रकाश को कांच के अंदर प्रवेश करते हुए देखा और कांच से बाहर निकलते हुए देखा, और इस कंडीशन में हमने देखा जो प्रकाश की किरण सीधी चली जाने चाहिए थी वो कांच के अंदर भी मुड़ गई और कांच से बाहर भी मुड़ते हुए निकली। कभी ये अभिलंब के पास मुड़ी, कभी ये अभिलंब से दूर मुड़ी। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि यहाँ पर हमने दो अलग-अलग माध्यम लिए। प्रकाश के अपवर्तन को समझने के लिए हम माध्यम को दो प्रकार में बांटते हैं, एक सघन माध्यम और दूसरा विरल माध्यम। अब इसमें से कौन सा माध्यम सघन है और कौन सा माध्यम विरल, ये हम एब्सोल्युटली नहीं कह सकते। इसको हम तुलनात्मक रूप से ही डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सा माध्यम सघन है और कौन सा माध्यम विरल है। एक एग्जाम्पल के लिए यदि आपके सामने यहाँ पर एक रेखा खींची गई हो और मैं आपसे पूछूं कि ये रेखा बड़ी है या छोटी, तो आप कैसे डिसाइड करेंगे ये रेखा बड़ी है या छोटी? यदि इस रेखा के सामने मैंने एक और रेखा खींच दी, अब आप देख सकते हैं दूसरी वाली रेखा को। अब मैं पूछूंगी ये रेखा ए बी कैसी है, तो आपका जवाब होगा यह सी डी की तुलना में छोटी है। लेकिन यदि दूसरी रेखा मैं यहाँ पर खींच रही हूँ ई एफ और मैं उससे कंपेयर करने के लिए कहूँ, तब आप कहेंगे जो ए बी रेखा है वो ई एफ की तुलना में बड़ी है। तो यहाँ पर हमने ए बी रेखा को कभी बड़ा कहा, कभी छोटा कहा, क्योंकि हमने उसकी तुलना दो अलग-अलग रेखाओं से करी, सी डी और ई एफ। तो वैसे ही जब माध्यम को सघन या विरल परिभाषित करना हो तो हम उसका तुलनात्मक अध्ययन ही कर सकते हैं। प्रकाश का अपवर्तन पारदर्शी माध्यम से ही होता है, क्योंकि प्रकाश जब किसी पारदर्शी माध्यम से टकराती है तभी तो वो उसके अंदर प्रवेश करती है, अपने मार्ग से विचलित हो जाती है, जिसे हम अपवर्तन के नाम से जानते हैं। हमारे पास कई पारदर्शी माध्यम हैं, उदाहरण के लिए जल, कांच, तेल। तो इन माध्यम को हम कब सघन और विरल कहेंगे?
यदि हमारे पास कुछ नहीं हो तो हम जानते हैं कि आसपास के वातावरण में तो वायु ही है, तो किसी भी माध्यम की यदि तुलना होती है तो सर्वप्रथम तो वायु से ही होती है। यदि वायु ना हो और हम किसी एक माध्यम की तुलना दूसरे माध्यम से कर रहे हैं तो उस कंडीशन में हम उसके प्रकाशिक घनत्व को महत्व देते हैं। यहाँ पर प्रकाशिक घनत्व और द्रव्यमान घनत्व यानी कि ऑप्टिकल डेंसिटी और मास डेंसिटी दो अलग-अलग चीजें हैं। ये जरूरी नहीं कि जिस माध्यम का द्रव्यमान घनत्व अधिक हो उसका प्रकाश घनत्व भी अधिक हो। उदाहरण के लिए हम तारपीन तेल और जल को देखते हैं। जल का द्रव्यमान घनत्व तारपीन तेल की तुलना में अधिक होता है, लेकिन तारपीन तेल का प्रकाशिक घनत्व जल की तुलना में अधिक होता है। एक्चुअली प्रकाशिक घनत्व को हम इस प्रकार ले सकते हैं कि उस माध्यम में प्रकाश कितने देर तक ठहरता है। जिस माध्यम का प्रकाशिक घनत्व अधिक होता है उसमें प्रकाश धीरे गमन करता है, यानी कि ज्यादा देर तक ठहरता है। और जिस माध्यम का प्रकाशिक घनत्व कम होता है उसमें प्रकाश आसानी से फटाफट बाहर निकल जाता है, यानी कि उसका वेग अधिक हो जाता है। तो इस प्रकार हम दो अलग-अलग माध्यम सघन और विरल को परिभाषित करते हैं। जिस माध्यम का प्रकाशिक घनत्व अधिक हो दूसरे माध्यम की तुलना में तो वो कहलाता है सघन माध्यम। जिस माध्यम का प्रकाशिक घनत्व किसी अन्य माध्यम की तुलना में कम हो तो वो कहलाता है विरल माध्यम। जैसे कि जल की तुलना यदि हम वायु से करते हैं तो वायु होता है विरल और जल होता है सघन। लेकिन यदि इसी जल की तुलना हम कांच के साथ करें तो जल हो जाता है विरल और व-, अ, कांच हो जाता है सघन। जब प्रकाश एक माध्यम से चलते हुए दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो कुछ इस प्रकार का चित्र हमको प्राप्त हुआ था। अब यहाँ हम देखें, जब प्रकाश वायु से कांच में आ रही थी तो अपतन कोण का मान इस अपवर्तन कोण के मान से अधिक था, या यूँ कहें हम जो अपवर्तित किरण थी वो अभिलंब के पास झुकी हुई थी और इनके बीच का जो विचलन था जिसे हम डेल्टा से दर्शाएँगे। विचलन मतलब अगर यहाँ पर अपवर्तन नहीं हुआ होता तो ये जो किरण थी वो सीधे-सीधे आगे चली जाती, लेकिन यहाँ माध्यम बदल जाने के कारण, अपवर्तन होने के कारण ये किरण थोड़ी सी बैंड हो गई। तो इस अंतर को हम कहते हैं विचलन। ये जो कोण यहाँ बन रहा है इसे डेल्टा से दर्शाया जा रहा है और यही कहलाएगा विचलन। और यहाँ डेल्टा का मान होगा आई माइनस are.
तो यूँ कह सकते हैं हम कि जब प्रकाश विरल से सघन माध्यम में प्रवेश करती है तो वो अभिलंब की ओर झुकती है। और दूसरा हमने क्या देखा था, जब प्रकाश कांच से वायु में प्रवेश कर रही थी तो इस प्रकार आपतन कोण का मान कम था और अपवर्तन कोण का मान अधिक था, या बोल सकते हैं निर्गत कोण का मान अधिक था। इस कंडीशन में आप विचलन देखें तो विचलन यानी कि ये जो किरण थी क्यू आर, ये सीधे सीधे आगे की ओर निकल जाती, लेकिन अपवर्तन के कारण आप देख रहे हो कि ये किसी और रास्ते आर एस से जा रही है। तो ये जो मान है, ये कोण है डेल्टा, यही कहलाएगा विचलन, और यहाँ विचलन का मान होगा आर माइनस आई। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि प्रकाश जब सघन से विरल माध्यम में प्रवेश करती है तो वो अभिलंब से दूर मुड़ती है।